देखिए, जब बच्चे घर पे रहते हैं ना तो ऐसे किचन में ही टाइम जाता है हमेशा, क्योंकि इन लोगों को ना हमेशा छोटी छोटी भूख लगती रहती है। तो अभी शाम का टाइम है, लगभग चार, साढ़े चार बज रहे होंगे और हम दोनों माँ बेटी लगे हुए हैं किचन में, नाश्ता बना रहे हैं। मैं कुछ और बना रही हूँ, तन्वी कुछ और बना रही है। चलिए आपके साथ शेयर करूँगी मैं क्या बना रही हूँ, रेसिपी भी शेयर करूँगी। और ये नाश्ता ना इतना टेस्टी लगता है कि बाजार के समोसे खाना भूल जाएंगे आप लोग।
तो आज संडे है और शाम के बज रहे हैं पाँच और अभी मैं नाश्ते की तैयारी कर रही हूँ। तो hello, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तन्वी पीछे कस्टर्ड बना रही हैं और मैं जो है आज भाकर बड़ी बना रही हूँ। सुबह से ना पूरी क्लीनिंग करने में आज टाइम नहीं मिला तो मैंने कुछ भी शूट नहीं किया। अभी शाम के टाइम से मैं ये व्लॉग कर रही हूँ, अभी से शुरू कर रही हूँ। तो चलिए भाकर बड़ी बना करके इन लोगों को नाश्ता करेंगे। और आज सुबह से लाइट नहीं थी, हर संडे यही हो रहा है कि लाइट नहीं रहती है, तो पता नहीं क्या ही प्रॉब्लम चल रही है। तो जब लाइट आई है तो कपड़े भी लगाना है मुझे, तो शाम को ही आज कपड़े लगा रही हूँ और नाश्ता भी इन लोगों को दे देती हूँ।
तो भाखर बड़ी की जो रेसिपी है ना बहुत टेस्टी लगती है और फटाफट से बन जाती है। तो यहाँ पे आलू उबाल करके उनको छील के और मैश कर लिया है मैंने इस तरह से। और अब इसमें कुछ चीज़ें ऐड करेंगे जिससे कि ये बहुत अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे दो से तीन मिर्चें मैंने काटी हैं, हरी मिर्च डाल दीजिए। इसके बाद इसमें हम ढेर सारा प्याज डालते हैं, कच्चा ही सब कुछ पड़ता है और बहुत ही अच्छा लगता है। थोड़ा सा आज मैंने ट्विस्ट किया है क्योंकि इससे पहले भी मैंने ये रेसिपी शेयर की है, लेकिन उसमें मसाले थोड़े अलग थे, इस बार मसाले अलग हैं। तो यहाँ पे देखिए लहसुन और अदरक का पेस्ट भी मिला रही हूँ, ये बहुत टेस्ट को बढ़ा देता है, तो लहसुन अदरक का पेस्ट ज़रूर बनाइएगा इसमें डालने के लिए। तो इस तरह से प्याज अगर आप अच्छे से खाते हैं तो डाल सकते हैं जितना मन चाहे। और इसके बाद यहाँ पे मैंने डाला है ये जीरा पाउडर। तो जीरा पाउडर डालने के बाद इसमें हम डालेंगे काला नमक, लगभग आधा चम्मच डाल दीजिएगा, ज़्यादा मत डालिएगा। इसके बाद इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग हम सफ़ेद नमक भी डालेंगे। तो ये डालने के बाद फिर इसमें हम जो है ऐड करेंगे ये चाट मसाला। तो एक चम्मच के लगभग चाट मसाला डाल दीजिएगा, चाट मसाले से भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और सारे कच्चे ही मसाले पड़ते हैं। इसके बाद यहाँ पे आधा चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला हुआ है, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि हरी मिर्च हमने डाली है। साथ ही अपने टेस्ट के हिसाब से आप इसमें और नमक ऐड कर दीजिए, जो भी नमक आप खाते हैं। तो ये सारी चीज़ें डालने के बाद इसमें हम वन बाई फोर्थ जो है नींबू का टुकड़ा लिया है मैंने और उसका जूस डाल रही हूँ। नींबू ज़रूर डालिएगा तो थोड़ा सा खट्टा सा टेस्ट आता है और ये चटपटा सा लगने लगता है। इसके बाद ढेर सारा धनिया काट करके डालेंगे। तो इससे पहले जो मैंने बनाया था उसमें मैंने थोड़ा सा गरम मसाला, हल्दी और थोड़े से रेगुलर मसाले भी डाले थे, लेकिन इस बार मैंने मसाले नहीं डाले हैं, सिर्फ इन्हीं चीज़ों से इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है देखिए। और ये जो है स्टफिंग तैयार हो गई है, बस कुछ भी नहीं करना था, आलू बस उबालने में जो टाइम लगा। इसके बाद इसको ढक के रख देते हैं और चलिए आटा लगा लेते हैं भाखर बड़ी का। तो चार से पाँच लोगों को बनाना है, इसलिए मैंने यहाँ पे आधा किलो मैदा लिया है और इसमें मैं थोड़ा सा कलौंजी और थोड़ा अजवाइन मिक्स कर रही हूँ।
और साथ में हम इसमें मोयन भी डालेंगे। तो मोयन के लिए मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है। अजवाइन और कलौंजी आप खाते हो तो ऐड करिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे लगभग दो से तीन चम्मच मैंने रिफाइंड ऑयल ऐड किया है और खूब अच्छे से इसको हम मिक्स करेंगे। अच्छे से हाथों से रगड़ते हुए आटे को मिक्स करिएगा ताकि लम्स न रहे। इस तरह से आटे को मिक्स करने के बाद फिर पानी डाल करके नॉर्मल पानी के साथ इसको हम गूँधेंगे और फिर ये आटे को हम लगभग 10-15 मिनट ढक करके रख देंगे। तो देखिए यहाँ पे पानी डाल रही हूँ और एकदम नॉर्मल पानी, कोई गुनगुना पानी नहीं लेना है आपको। आटे को गूंथ करके और इसको भी ढक करके रख देंगे और 10-15 मिनट के बाद ये सेट हो जाएगा। तो उसके बाद हम इसमें स्टफिंग भरेंगे और इसके बाद इसको हम बनाएँगे। तो इसके लिए ना एक लिक्विड भी तैयार करना होता है। तो यहाँ पे चार चम्मच मैंने मैदा लिया है और इसमें पानी डाल करके एक पतला सा घोल बना लेंगे। इसकी ज़रूरत पड़ेगी आगे। हमें जो स्टफिंग जब हम भरेंगे भाखर बड़ी में ना, तो उसी में इसको डिप करके और इसके बाद हम इसको फ्राई करते हैं। तो देखिए बाबू आ गए हैं और इनको भी इंटरेस्ट आ जाता है, क्योंकि बार बार तन्वी कहती रहती है ना कि बाबू को भी घर का काम सिखाया करो। तो बच्चों के मन में बार बार आप एक ही बात डालिए ना तो वो सेट हो जाती है दिमाग में। तो बाबू के भी दिमाग में ये बात रहती है कि मुझे भी किचन का काम सीखना है, तो इनका इंटरेस्ट भी आ जाता है। खैर अभी छोटे हैं तो हर काम में इंटरेस्ट आ ही जाता है। तो आ गए तो पेस्ट बनाने लगे, तो मैंने भी दे दिया कि लो बनाओ, कुछ तो करो। अभी तो जितना करने लायक है उतना ही करवा सकते हैं, बाकी चीज़ें तो अभी बड़े होने पे इनको सिखाया जाएगा। और देखिए आटा भी सेट हो गया। अब चलिए हम जो है भाखर बड़ी बनाते हैं। तो भाखर बड़ी बनाते समय ना इसका जो आटा आप लगाइएगा वो जो रोटी आप बनाते हैं वैसा ही सॉफ्ट आटा लगाइएगा। बहुत लोग गीला जैसे आटा लगाते हैं तो बहुत गीला मत बनाइएगा, बस सॉफ्ट हो इस टाइप का आटा लगाइएगा। इधर मैं भाखर बड़ी की तैयारी कर रही थी और उधर तन्वी कई दिन से कह रही थी, बाबू भी बोल रहा था कि कस्टर्ड बनाना है, तो वो उधर कस्टर्ड बना रही हैं। आज सारे फ्रूट्स भी मंगवा लिए थे और जो है कस्टर्ड पाउडर भी मंगाया था, इसी वजह से बन नहीं पा रहा था क्योंकि कस्टर्ड पाउडर नहीं था। तो मैं भाखर बड़ी बनाऊंगी और तन्वी बनाएंगी कस्टर्ड। भाखर बड़ी की जो रेसिपी है ना वो एकदम समोसे जैसी लगती है, बल्कि समोसे से भी ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो एक बार अगर आप घर पे ट्राई करेंगे आप ना, तो आपको इतना ज़्यादा पसंद आएगा ये कि आप बार बार इसको बना करके खाएंगे। हम लोग अक्सर बनाते रहते हैं और मैं हमेशा ही वीडियो शेयर करती रहती हूँ जब भी हम लोग बनाते हैं, खास करके गर्मियों में जब ऑप्शन कम हो जाते हैं, क्योंकि सर्दियों में तो मटर वगैरह रहते हैं तो बच्चे तो उब जाते हैं, लेकिन फिर मटर चलता है तो उसके ही नाश्ते बनते रहते हैं। तो बहुत सारा ऑप्शन रहता है जब सर्दी रहती है तो, लेकिन गर्मियों में ऑप्शन कम हो जाता है तो ये सारी चीज़ें फिर बनने लगती हैं। और आज ना मतलब दो तीन दिन से जो छुट्टी चल रही है ना, इसमें गार्डन में बहुत कम काम हो पा रहा है, क्योंकि फिर हम लोग किचन में ही ज़्यादा टाइम दे रहे हैं और जब सब लोग घर में हैं ना तो फिर बैठ कर के बात करने में भी बहुत टाइम चला जाता है हम लोगों का।
तो इसलिए बच्चों की छुट्टियाँ हैं तो चार पाँच दिन इस तरह से लगेगा, फिर उसके बाद धीरे धीरे रूटीन सेट हो जाता है कि कौन कौन से काम ज़रूरी हैं तो वो काम करना होता है। अभी स्टार्ट हुई हैं छुट्टियाँ ना तो थोड़ा सा रूटीन में चेंजिंग हुआ है और इसलिए पूरा दिन इस तरह से हम लोगों का बीत जा रहा है और मेरा गार्डन का काम बहुत सारा अभी बाकी है जिसको मुझे कंप्लीट करना है। तो देखिए भाकर बड़ी यहाँ पे एक जो शिफ्ट है ना मैंने डाल दिया है और अब ये बन के तैयार हो जाएगा। देखिए इस तरह से हल्का हल्का ब्राउन होने लगे ना तो इसके बाद इसको निकाल लीजिए। और ये देखने में नहीं, खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो कुछ भी स्नैक्स शाम को खाने का मन होना तो इसको बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यहाँ पे मैंने ग्रीन चिली सॉस के साथ और टोमेटो सॉस के साथ इन लोगों को दे रही हूँ तो खा लेंगे ये लोग। और साथ में इसके बाद जब कस्टर्ड बन जाएगा ना तो उसको ठंडा होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो वो फ्रीज़र में मैंने रख दिया है, तन्वी ने बना दिया था उसके बाद। तो यहाँ पे देखिए रोटियों की तरह बेल लेना है, बहुत मोटा रोटी नहीं बेलना है, बहुत पतला भी नहीं करना है, मीडियम साइज़ का बेल करके और उसके ऊपर इस तरह से स्टफिंग को फैला देंगे। और फैलाने के बाद ना चारों तरफ़ से इसको हम इस तरह से किनारों किनारों से मोड़ते जाएँगे और इसके बाद एक पतला सा रोल बना लेंगे। रोल को हम फैलाएँगे ना तो ये स्ट्रेचेबल सा हो जाता है और जैसा हमें पीस चाहिए उस हिसाब से ये जो है रोल स्ट्रेच हो जाता है। तो इस तरह से मोड़ के और इसको हम गोल कर लेंगे। इसके बाद जो है इसको हम चाकू से काट देते हैं छोटा छोटा पीस करके। और फिर जो हम लिक्विड बनाए हैं तो उस लिक्विड से मतलब जो घोल बनाया है हमने ना, उस घोल में इसको डिप कर करके और उसके बाद हम इसको रिफाइंड ऑयल में छानते हैं। तो इसको सरसों के तेल में तो नहीं छानते हैं, आप अपना जो भी ऑयल यूज़ करते हैं ना उसमें छान सकते हैं। टेस्ट दोनों में ही अच्छा लगता है। तो फाइनली सारे ही भाखर बड़ी को मैंने फ्राई कर लिया है और साथ में ये लोग खाते भी जा रहे थे। तो इस तरह से सारे शिफ्ट को निकालने के बाद और जो कस्टर्ड था ना उसको मैंने फ्रीजर में रख दिया है। बनाया पूरा तन्वी ने है, थोड़ा बहुत मुझसे हेल्प लिया था। और अब यहाँ की पूरी क्लीनिंग करेंगे, क्लीनिंग करके और इसके बाद हम लोग ना कोशिश करेंगे कि खा पी करके एक बार गार्डन में जाएँ, क्योंकि वहाँ पानी देना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए अब ये लोग तैयार होते हैं या नहीं, तो इसके बाद हम लोग जाएँगे।
वैसे जब हम लोग बैठ जाते हैं बात करने ना, नाश्ता करते समय खास करके सारे लोग इकट्ठे जब बैठते हैं, बच्चे, हम, ये, मम्मी, सब लोग, तो हम लोग की बातें जब शुरू होती हैं ना तो वो एक दो घंटे तक चलती रहती हैं, जब तक कोई नया काम नहीं आता है या लगता है कि टाइम हो गया किसी ज़रूरी काम का, तब तक ना कुछ नहीं होता है और समय का पता ही नहीं चलता है। तो तो शाम के टाइम में यहाँ पे मैं जल्दी जल्दी कोशिश में लगी हुई हूँ कि आज तो मैं टेरेस पे चली जाऊँ और इसके बाद जा कर के थोड़ा सा कुछ काम भी कर लूँ, क्योंकि नाश्ता साढ़े पाँच बजे तक हो गया था हम लोगों का। और फिर आया चाय का ऑर्डर, क्योंकि अभी जो कस्टर्ड बन रहा था उसमें टाइम था, क्योंकि वो गर्म था ना तो फ्रीज़र में भी जल्दी ठंडा नहीं हो रहा था, तो उसको टाइम लगता, तो ये बोले कि तब तक चाय पिला दो। वैसे जनरली कहना नहीं पड़ता है, लेकिन चाय पहले बन गई थी तो उनको लगा कि इसके बाद हमें कस्टर्ड मिल जाएगा, तो इसलिए मैंने भी चाय नहीं बनाया और उन्होंने भी नहीं बोला। लेकिन जब पता चला कि लेट है तो फिर बोले कि नहीं बना दो चाय, तब तक पी लेते हैं हम लोग। और उधर ना मैंने चाय बनाया और इधर जो है कपड़े भी लगा दिए आज शाम को ही, क्योंकि लाइट पूरे दिन नहीं थी, सुबह आठ बजे की ही लाइट कटी हुई थी। हर संडे आजकल लाइट काट दे रहे हैं लोग, पता नहीं कुछ काम चल रहा है शायद इस वजह से। तो तन्वी दो बुक्स मंगाई हैं अपने लिए, दिखाओ। गर्मी की छुट्टी, गर्मी की छुट्टी है ये, एग्जाम के बाद की छुट्टी है।
गर्मी है,
हम लोग को तो एक ही छुट्टी मिलती थी, गर्मी की छुट्टी।
ये है।
ओवर एक्टिंग क्या है, पापा तो धोखा देते हैं। कहे थे फिल्म दिखाने के लिए, छुट्टी बीत गई ना। मेरे बाल सफेद हो रहे हैं। तो आज संडे को ना प्रोग्राम था कि हम लोग मूवी देखने जाएंगे, लेकिन प्रोग्राम फेल हो गया और इनका कुछ काम आ गया। तो बस वही बातें हम लोग कर रहे थे कि ये प्रॉमिस करते हैं लेकिन कर नहीं पाते हैं, बेचारे काम में ही फंसे रहते हैं।
एक है
कौन है?
तो हाँ, बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हो गए थे ट्वेल्थ फेल से हम लोग।
ट्वेल्थ फेल,
और एक आया एटॉमिक हैबिट्स, ये दो बुक का ही है अभी छुट
और एक है एटॉमिक हैबिट्स।
James Clear.
James, James Clear. तो तन्वी पढ़ने वाली है पूरी छुट्टी में, पढ़ लोगी ना? हम्म?
हाँ, जल्दी ही पढ़ लेंगे।
तो इतना काम निपटाते निपटाते और बातों बातों में हमारा जो कस्टर्ड था ना वो भी ठंडा हो गया था। तो चेक किया हमने, इसके बाद ये हुआ कि अब खा करके ही छत पे जाएंगे, लेकिन ये करते करते हमें सात बज गया बैठ के बात करने में, क्योंकि नाश्ता तो हो ही चुका था और शाम को फिर कोई काम होता नहीं गार्डन के अलावा। तो ये कस्टर्ड लेके आ गई थी, बच्चों को दिया, फिर इन लोगों को भी दिया। तो फाइनली एकदम रात हो गई है, लेकिन आ गए हैं हम लोग छत पे। तो आज तो पानी नहीं पड़ा है, कल पानी पड़ेगा या मॉर्निंग में देखते हैं, तन्वी आएंगी साथ में तो हम लोग साथ में ही पानी डालेंगे। अभी तो बस पौधों को देख लेते हैं, अगर किसी को बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी तो डाल देंगे, वैसे ऐसा कुछ है नहीं, एक दिन तो चल जाएगा, अभी मौसम अच्छा है। यहाँ आए बिना हम लोगों को चैन ही नहीं मिलता है। <laughs> हम लोग का हैप्पी प्लेस जहाँ आकर के सुकून मिलता है, बहुत अच्छा लगता है। छोटा गार्डन जरूर होना चाहिए घर में ना जी, गार्डन रहने से मन लगा रहता है।
देखिए, आप लोग को घुमा भी देती हूँ। रात में कुछ ऐसा दिखता है हमारा गार्डन, एकदम सुंदर सा। इधर देखिए कितने फूल खिले हुए हैं। अभी तो मैं ही दिख रही हूँ, ऐसे दिखाती हूँ। ये देखिए सब फूल ही फूल हैं चारों तरफ, अभी भी सर्दियों वाले फूल भी हैं। अभी बहुत सारा काम भी करवाना है गार्डन में, लेकिन धीरे धीरे होगा। तो आज पानी नहीं पड़ा है, कल डालेंगे। होप ये छोटा सा ब्लॉग आप सबको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ऐसे daily vlog लेकर के मैं आती रहती हूँ। फिर मिलेंगे एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए thank you, bye bye.